खबर नाई न्यूज चैनल को सब्स्क्राइब करें और बैल आइकन दबा कर हमारी सभी न्यूज प्राप करें नमस्कार आप देख रहे हैं खबर नाई नौर में हूँ आपके साथ प्रिति शर्मा आईसे तो महु शेर आर्ट वार्डों में विभाजित है तचले दिनों देश की बासत केंट बोर्ड में सब्सक्राइब करें लेकिन जमीनी हकीकत कुछ और ही बया कर रही है महु केंट शेयत के विविन वार्डों में गंदिगी का समराज है महु शहर में छोटी से छोटी सक्री गलियों में जिदर देखो उधर आवारा पशू घूमते हुए नजर आसते हैं पता नहीं केन बोट की कब आँखी खुलेगी और इन आवारा पशू एयों स्वानों से शहरवासियों को निजात मिलेगी कब जब बोट की जिम्मेदार अधिकारियों से जानकरी ली जाती है तो वो अपने कर्टवयों से पला ज़हरते हुए नजर आते हैं ये बास सही है कि शहर की प्रमुख बजारों में दिन राज सपई चल रही है किन्टो सक्री गली और वो कुछ वाडों में आवारा मवेशी और सुवरों का विच्रन देखने को मिल रहा है बरहाल जिसकी वज़ा से गंदिगी का समराजी बना हुआ है इस मुद्धे पर जब केन्ट बोर्ट की पूर्व उपाध्यक्ष यों वर्तमान पार्षत रशना विज़ेवर्गी से सवाल पूछो तो उन्होंने कहा कि हमने आवारा मवेशी और सुवरेयों आवारा कुत्तों पर प्रतिवन को लेकर बोर्ट बेठक में आवाज उठाई तो अधिकारियों ने कहा कि ये काम छावनी परिशत का नहीं है SDM का वैता है विज़ेवर्गी ने आगे ये भी कहा कि इस संबन में हमारा प्रतिमीदी मंडल SDM से मिलने पोचा तो SDM ने इस पश्ट कहा कि ये काम हमारे विभागता नहीं है केंड बोर्ट के संजान में लाना चाहिए जबकि वास्तिविक्ता ये काम वो केंड बोर्ट का है दिखे ये बात सही है कि केंड बोर्ट केंड रहा है कि हम 2021 केस में नंबर वन आएंगे नंबर वन आने के लिए बहुत सारी सुविधायें जंता के बीच में पहले केंड बोर्ट को अपलब्द कराना पड़ेगी जिसके लिए उन्हें एक तो अंडर डेनेस प्लान जो हमारा कई सालों से चल रहा है शेंशन है अंडर डेनेस प्लान उसको पहले महू में अपलाय करना पड़ेगा अंडर डेनेस अगर होगा तो जो नालियां बंध हैं जो चोक हो जाती हैं कहीं किसी जगा रुख जाती है तो खुलेंगी तो अटमेटिक सफाई होने लगेगी और उसके बाद जो छोटी गाडियां होना चाहिए एक्चली में जो हमारा डोर टू डोर कलेक्शन चल रहा है वो डोर टू डोर कलेक्शन में रोड पर गाड़ी घूमती है ना कि छोटी गलियों में वो जा पाती है तो जो अंदर की साइड में जो कचरा अगर दिखाई देता है तो वो इसलिए दिखाई देता है क्योंकि व तो उससे भी सफाई में काफी मदद मिलेगी और पैसा तो हमारा बहुत खर्च होता है सपाई पे लेकिन हमें भी पता है कि भूसारी जगा कचरा उठाया नहीं जाता क्योंकि वही प्रॉब्लम है कि गलियां छोटी है और गाडियां बड़ी है तो जो हमारी लेबर होती है व सब्सक्राइब के लिए चोटी गाड़ियों को अपलब्द कराना होगा यह मुद्धा हम कई बार सभी मेंबर और जब मैं बोड़ पादिक्ष्टी उसमें भी 5-6 बार हम लोग इसको उठा चुके हैं तो उनका एक हैना है कि यह काम SDM का है आवारा पशों को हटाने का ना क सब्सक्राइब का है और जब SDM के पास जाते हैं चुकि हमने इसकी शिकायत SDM को भी कि SDM के पास जाते हैं तो कि यह काम केंड बोड का है ना कि SDM का अब जनपरती निदी इन दोनों में उलचके रहे गए हैं लेकिन मैंने उसके बाद भी एक लेटर दिया है कि आप तीनों वठक करें lot SI करें lecom deixar केंड यह कालिए और इसका सलूशन निकाली है जो सकेथार को इस में स्टेशन कमांडर को भी बुलाईए ताकि इसका सालूशन निकले क्योंकि हमेशा एक दुसरे पर आ लगत प्रत्यारा अ करने से शहर ko इन जानवरों से मुकति नहीं मिलेगी और इ इसका सेलुशन तीनों डिपार्टमेंट को मिलकर निकालना चाहिए तभी जानवरों से मुक्ति मिल पाएगी एक दूसरे पर आरोप प्रित्यारोप से मुक्ति जानवरों से नहीं मिले इन दौर के महूं से संजेव वर्मा की रिपॉर्ट फिलाल इतना ही आज के लिए बने रही हमारे साथ खबर नाइन में